आज हम बात करने जा रहे हैं Partial Fraction की, आंशिक भिन्न की बात करने जा रहे हैं। इसका पहले मतलब समझिएगा। जैसे सेवन बाई इलेवन कहीं लिखा हुआ है तो आप कहेंगे इसको हम लिख सकते हैं five by eleven plus two by eleven. किसी भिन्न को, किसी फ्रैक्शन को छोटे छोटे टुकड़ों में लिखना, चाहे और छोटा टुकड़ा कर दो, three by eleven plus one by eleven plus ऐसे लिख सकते हो, ठीक है, इलेवन। लेकिन अगर ऊपर इलेवन लिखा होता तब क्या करते, तो लिख सकते हैं उसको भी, लेकिन इसमें हम क्या करते हैं, जो इसका कंप्लीट नंबर है वन वो अलग करेंगे और फोर बाई सेवन अलग कर देंगे, ये फ्रैक्शन हम ब्रेक करेंगे। यानी कि जब हम एल्जेब्रा में Partial Fraction सीखेंगे तो कैसे हम उसको पहचानेंगे, कैसे उसको ब्रेक करेंगे, उसका मेथड समझिएगा। पहले मैथमेटिक्स में सिलेबस में हुआ करता था, अभी है नहीं, उसका यूज करना है, इंटीग्रल में यूज करना है, इसलिए पढ़ाना बहुत जरूरी है। देखिए सबसे पहला <clears throat> तरीका देखिए, सबसे पहले शर्त यह है कि न्यूमरेटर की जो डिग्री है वो छोटी होनी चाहिए, यानी जो वो अंश है उसकी डिग्री छोटी ही होनी चाहिए, पहली चीज। डिनोमिनेटर में कुछ भी हो, न्यूमरेटर में कुछ भी लिखा हो, लेकिन डिग्री छोटी होनी चाहिए। तो सबसे पहला केस हम लेके जा रहे हैं कि if denominator, denominator बोले तो हर, डिनोमी, denominator, denominator has linear and non repeated, non repeated factors. हम एक एक करके एक एक एग्जाम्पल बता देंगे, बस वो समझ लीजिएगा। मतलब जैसे न्यूमरेटर हमने का कुछ भी लिखा हो, जैसे मान लिया हम एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं, ऊपर लिखा है x और नीचे लिखा है x plus one, x plus two, x plus one, x plus two. एक एक एग्जाम्पल देंगे और उसको हम सॉल्व कर देंगे। देखिए न्यूमरेटर से कोई भी मतलब नहीं है, पहली शर्त समझ लीजिएगा। ऊपर क्या लिखा हमसे कोई मतलब नहीं है, बस ये मतलब है कि ऊपर की डिग्री छोटी होनी चाहिए। ऊपर डिग्री वन है और इसको खोलेंगे तो दो डिग्री आएगा, तो नीचे की डिग्री बड़ी हो गई। अब इसमें कैसे फैक्टर हैं, ये लीनियर है। लीनियर का मतलब होता है जिसमें x की डिग्री वन हो, और ये नॉन रिपीटेड है। नॉन रिपीटेड बोले तो अगर x प्लस वन का होल स्क्वायर होता तो रिपीट हो जाता, तो ये नॉन रिपीटेड हो गए। तो इसका तरीका क्या होता है, तरीका ये होता है कि a upon x plus one अलग कर दो और b upon x plus two अलग कर दो। अगर एक और फैक्टर होता है x प्लस थ्री, तो यहां पर c upon x plus three अलग कर देते। जितने फैक्टर होंगे सबको अलग अलग लिख देंगे, ठीक। बस ये Partial Fraction हो गया। अब आपकी ड्यूटी है ए बी सी की वैल्यू निकालनी। अब आपका मैथमेटिकल सोल्यूशन, जैसे आप मैथ से सॉल्व करते हैं, x plus one, x plus two, x plus three. अब यहां एलसीएम ले लिया हमने पहले, x plus one, x plus two, x plus three.
अब a के साथ क्या आएगा, a के साथ आएगा x plus two x plus three. तरीका आप जानते हैं ना, इससे इसको डिवाइड करोगे, जो बचेगा उससे इसका मल्टीप्लाई करोगे। B के साथ क्या आएगा, b के साथ आएगा x plus one x plus three. C के साथ क्या आएगा, x plus one x plus two, और ये कट गया। तो इधर क्या आया, x is equal to A के साथ आएगा x plus two x plus three plus B के साथ आएगा x plus one x plus three plus C के साथ आएगा x plus one x plus two. Question ये वन है। अब देखो ए बी सी की वैल्यू निकालने का तरीका, एक तो तरीका ये होता है कोफिशिएंट को इक्वेट कर दो, गुणांकों की तुलना कर दो। दूसरा तरीका, जहां पर ये लीनियर फैक्टर होंगे वहां एक आपके पास सहूलियत है, एक बार इसको जीरो लिख दो, एक बार इसको जीरो लिख दो, एक बार इसको जीरो लिख दो। यहां पर मतलब पहले आप क्या करेंगे, putting x plus one is equal to zero, यानी x is equal to minus one in equation two, यहां पर रख दीजिए, यहां पर रख दो, ठीक है। जब आप x प्लस वन को जीरो करोगे तो ये स्टेप जीरो हो जाएगा, ये स्टेप जीरो हो जाएगा, ये बचेगा आपके पास, ठीक है। तो यानी कि यहां रखो माइनस वन, तो ये हो जाएगा माइनस वन। ए के पास क्या रखोगे, माइनस वन प्लस टू और माइनस वन प्लस थ्री, तो minus one is equal to A, ये वन आएगा, ये टू आएगा, तो ए की वैल्यू आ गई minus one by two. A निकल आया, ए निकल आया। अब बी निकालिए, ए को कहीं लिख लीजिए, ए को हम लिखे ले रहे हैं माइनस वन बाई टू। अब हमने क्या कहा, एक एक बार सबको जीरो कर दो। अब पुट कर दो आप x प्लस टू बराबर जीरो, अभी x प्लस वन जीरो किया था, अब x प्लस टू बराबर जीरो कर दो। पुटिंग x प्लस टू बराबर जीरो कहां पर, यानी x is equal to minus two in equation two. जब x प्लस टू रखोगे जीरो तो ये जीरो है, यानी a वाला पूरा स्टेप जीरो, ए यहां भी x प्लस टू है, c वाला पूरा स्टेप जीरो, केवल b वाला बचेगा। तो यहां क्या बचेगा, minus two is equal to B के साथ क्या आएगा, minus two plus one minus two plus three, तो minus two is equal to B, ये आएगा माइनस वन, ये आएगा प्लस वन, तो b की वैल्यू आ गई टू, b निकल आया, यानी b निकल आया आपका टू। ये कब है, जब डिनोमिनेटर के पास linear and non repeated factor हो, ठीक है। अच्छा, <clears throat> अब आप एक बार तीसरा फैक्टर जीरो कर दो, पुटिंग तीसरा फैक्टर क्या है, x प्लस थ्री बराबर जीरो या x is equal to minus three in equation two.
रख दो माइनस थ्री, तो यहां पर तो आएगा माइनस थ्री। देखिए x प्लस थ्री को जीरो किया है ना, यहां पर x प्लस थ्री है तो ए वाला पूरा स्टेप जीरो, यहां पर x प्लस थ्री है बी वाला पूरा स्टेप जीरो, केवल ये वाला बचेगा। सी के साथ क्या बचेगा, minus three plus one minus three plus two, तो minus three is equal to C minus two और माइनस वन, ये प्लस टू आएगा, सी की वैल्यू आ गई minus three by two, A B C निकल आया माइनस थ्री बाई टू। अब इस ए बी सी को उठाओ और इक्वेशन नंबर वन में पुट कर दो, putting A B C in equation number one, putting A B C in equation one. तो ये जो आपका इधर लिखा था ना x प्लस वन एक ब्रैकेट में x plus two x plus three is equal to A की वैल्यू क्या है, minus one upon two x plus one plus two upon x plus two minus three upon two x plus three. इस प्रकार से हम किसी फ्रैक्शन को पार्शियली अलग अलग टुकड़ों में ब्रेक कर सकते हैं। इसका इंटीग्रल हो नहीं रहा था, इसको अलग अलग इंटीग्रेट कर देंगे, ठीक है, इसलिए इसका यूज हम करेंगे। तो एक तो तरीका ये हो गया कि denominator has linear and non repeated factors. अगला देखिए, अगला ये है डिनोमिनेटर में लीनियर एंड रिपीटेड फैक्टर अगर हो। अगला मेथड ये है denominator has repeated linear and repeated factors, तब क्या करेंगे, एक एग्जांपल उठा, उठाते हैं। आगे है three x minus eleven, sorry three x minus two upon x plus one का whole square into x plus three. देखो ध्यान से, ये लीनियर है क्योंकि इसके अंदर की डिग्री वन है, ये लीनियर है, ये पावर टू है, ये पावर वन है, टोटल पावर थ्री है, ऊपर पावर वन है, ऊपर की पावर छोटी होनी चाहिए। ऊपर क्या लिखा हमसे कोई मतलब नहीं, केवल इतना ध्यान रखना है कि ऊपर की डिग्री छोटी होनी चाहिए। ये रिपीटेड है, दो बार लिखा है। तरीका देखिए क्या होता है, a upon x plus one एक बार लिखेंगे और plus b upon x plus one का स्क्वायर लिखेंगे, बस ये तरीका होता है आपका। अगर क्यूब होता तो c upon x plus one का होल क्यूब लिखते और प्लस इसके लिए c upon x plus three, बस ये आपका Partial Fraction हो गया। अब आपकी ड्यूटी है एबीसी की वैल्यू निकालनी। अब सिंपली पहले इसको सॉल्व कर लीजिए, three x plus two, three x minus two upon x plus one का whole square into x plus three is equal to, यहाँ एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम क्या आएगा, एक्स प्लस वन का whole square into x plus three, तो a के साथ क्या आएगा, a के साथ आएगा x plus one into x plus three, b के साथ आएगा x प्लस थ्री और c के साथ आएगा x प्लस वन का होल स्क्वायर। ये कैंसिल हो गया और यही क्वेश्चन नंबर टू बन गया। अब देखिए इसको अगले स्टेप में नोट करेंगे आप, ये कैंसिल होने के बाद में ये हट जाएगा अगले स्टेप से, ये वाली चीज हट जाएगी और ये स्टेप इक्वेशन टू बन जाएगा। अब देखिए लीनियर फैक्टर में हमारे पास एक ऑप्शन है कि हम एक बार x प्लस वन को जीरो करें, एक बार x प्लस थ्री को जीरो करें, तो दो चीजें तो निकल आएंगी। ठीक है, कर देते हैं putting x plus one is equal to zero या x is equal to minus one in equation two. X को माइनस वन रखते हैं, देखो इसके पास x प्लस वन है पूरा जीरो, इसके पास x प्लस वन है पूरा जीरो, ये जीरो नहीं होगा, रखो माइनस वन तो आएगा minus three minus two is equal to b के पास आएगा माइनस वन प्लस थ्री, तो ये हो गया माइनस का five is equal to two b, तो b की वैल्यू आ गई minus five by two, b निकल आया। यहां लिख देते हैं b की वैल्यू आई है माइनस फाइव बाई टू। चलिए b निकल आया। अब क्या करें, एक और फैक्टर हमारे पास है x प्लस थ्री, उसको जीरो कर देते हैं, पुटिंग x प्लस थ्री बराबर जीरो, यानी x is equal to minus three कहां पर, इन इक्वेशन टू रखो। जब माइनस थ्री रखोगे तो ये आएगा माइनस का नाइन माइनस का टू। देखो इसके पास x प्लस थ्री है पूरा जीरो, इसके पास x प्लस थ्री है पूरा जीरो, इसके पास नहीं है, तो इसके पास हो जाएगा माइनस थ्री प्लस वन का होल स्क्वायर, तो हो जाएगा माइनस का इलेवन, सी के साथ आएगा माइनस टू का स्क्वायर फोर, तो सी की वैल्यू आ गई minus eleven by four, C की वैल्यू आ गई माइनस इलेवन बाई फोर। अब क्या करें भैया, दो ही फैक्टर तो थे, अब क्या करें, अब हमारे पास एक ही चारा है, यहां पर कोफिशिएंट इक्वेट कर दीजिए क्योंकि एक ही वैल्यू नहीं मालूम है। तो देखो ध्यान से, अब थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा इसको, या तो डायरेक्ट अपना दिमाग लगाओ। तब इसको खोलेंगे तो यहां पर एक्स स्क्वायर आएगा, तो एक्स स्क्वायर के साथ यहां पर ए आएगा, इसको खोलेंगे तब एक्स स्क्वायर आएगा, उसके साथ सी आएगा प्लस सी, और प्लस फिर खोलेंगे कुछ एक्स के टर्म आएंगे कुछ कांस्टेंट टर्म आएंगे, वो अपने आप खोलेंगे। अब इस इधर क्या लिखा है, three x plus two, three x minus two. इसके बाद क्या करेंगे, दोनों तरफ कोफिशिएंट इक्वेट कर दो। मैं ब्रैकेट खोल नहीं रहा हूं, इसको अपने आप करना है आपको। Equating the coefficients, equating the coefficients. हमने केवल चूंकि एक ही वैल्यू चाहिए ए, और वो एक्स स्क्वायर के साथ आ रहा है, इसलिए इसका कोफिशिएंट यहाँ क्या है, ए प्लस सी, और यहाँ पर एक्स स्क्वायर है नहीं तो उसका कोफिशिएंट हो गया जीरो, सी निकल चुका है। तो हम जब सी की वैल्यू रखेंगे a minus eleven by four बराबर जीरो, तो ए की वैल्यू आ गई एलेवन बाई फोर। तो इस प्रकार से ए बी सी निकल आया। अब ए बी सी को उठाइए और इक्वेशन नंबर वन में पुट कर दीजिए। समझ में आ रही बात? ये पूरा ब्रैकेट खोलेंगे, एक्स स्क्वायर के टर्म एक साथ लिखेंगे, एक्स के एक साथ लिखेंगे, कांस्टेंट एक साथ लिखेंगे, ठीक है। इसके बाद सबके कोफिशिएंट इक्वेट कर देंगे, उनको इक्वेट करके भी एबीसी निकाल सकते हैं। क्योंकि हम ए और बी, बी और सी निकाल चुके हैं, इसलिए हमने केवल एक्स स्क्वायर लिखा है। अब ये एबीसी उठाइए और इक्वेशन नंबर वन में पुट कर दीजिए। Putting ABC, ABC in equation one, तो ये आएगा three x minus two upon x plus one का whole square into x plus three is equal to a की वैल्यू क्या निकली आई, अच्छा ए इलेवन बाई फोर शायद निकला था, तो ये आ जाएगा eleven by four x plus one, b की वैल्यू आएगी minus five by two x plus one का होल स्क्वायर, सी की value minus eleven by four x plus three. अब अगर इस फंक्शन को इंटीग्रेट करना है तो ये अलग अलग लिख दिया गया, इसको हम इंटीग्रेट कर सकते हैं। तो ये क्या हो गया, denominator has equal and sorry linear and repeated. अब अगर डिनोमिनेटर पास क्वाड्रेटिक फैक्टर्स हैं तब क्या करेंगे, denominator has quadratic factors, numerator की एक ही कंडीशन है कि वो डिग्री सेम होनी चाहिए, सॉरी छोटी होनी चाहिए, छोटी होनी चाहिए, बराबर नहीं होनी चाहिए। तीसरा केस है denominator has quadratic, quadratic and non repeated, non repeated factors. देखो क्वाड्रेटिक का मतलब ये भी दो डिग्री का है, लेकिन इसको आप फैक्टराइज कर सकते हैं ना, x plus one x minus one. तो अगर ऐसा लिखा है तब नहीं फैक्टर कर सकते, तब क्वाड्रेटिक हो गया। और रिपीटेड का मतलब अगर होल स्क्वायर होगा तब रिपीटेड होगा, अगर नहीं होगा तो ये रिपीटेड नहीं होगा। तो ऐसा होगा तब क्या करेंगे, देखिए क्वेश्चन क्या तरीका है, कोई क्वेश्चन उठा लेते हैं। जैसे यहां पर कोई क्वेश्चन ले लो, जैसे है आपका x square plus x plus one upon x plus two और एक्स स्क्वायर प्लस वन। अब देखो इसकी डिग्री वन, इसकी डिग्री टू, मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री डिग्री है, ऊपर डिग्री टू है तो ऊपर की डिग्री छोटी है। तो इसके लिए तो हम पढ़ चुके हैं a upon x plus two, और इसके लिए हम क्या करते हैं, अगर एक क्वाड्रेटिक फैक्टर है तो इसके लिए लीनियर एक्सप्रेशन लिखते हैं ऊपर बी एक्स प्लस सी और नीचे एक्स स्क्वायर प्लस वन लिखा हुआ। ये क्वेश्चन नंबर वन हो गया, बस हो गया काम खत्म। अब आपको सॉल्व करना है। सॉल्व करने का तरीका वही अलजेब्रा वाला, x square plus x plus one upon x plus two into x square plus one is equal to, यहाँ एलसीएम ले लिया, x plus two into x square plus one, इसके साथ इसका इंटू हो गया और इसके साथ इसका इंटू हो गया एक्स प्लस टू, ये कैंसिल हो गया। तो अगले स्टेप में क्या बचेगा, अगले स्टेप में यही बचेगा केवल। अब आप यहां एक लफड़ा है, देखिए एक लीनियर फैक्टर है, इसको जीरो करके एक वैल्यू तो मिल जाएगी एक ही, लेकिन बी और सी नहीं मिल सकती है। तो आप फिलहाल कोफिशिएंट ही इक्वेट करिए। तो या इधर क्या लिखा है, x square plus x plus one is equal to, इसको खोल दीजिएगा तो ये आएगा a x square plus a plus, इसको खोल दीजिएगा तो b x square plus two b x plus c x plus c. अब यहां पर करिए एक्स स्क्वायर कॉमन ले लो, यहां एक्स स्क्वायर साथ ए है, यहां बी है, यहां क्या आएगा ए प्लस बी, यहां पर एक्स कॉमन ले लो तो आएगा टू बी प्लस सी और कांस्टेंट है ए प्लस सी। अब कोफिशिएंट इक्वेट कर दो, x square plus x plus one, equating the coefficients, equating the गुणांक, गुणांकों की तुलना करने पर। अब जरा देखिए ध्यान से, <clears throat> यहां एक्स स्क्वायर साथ क्या आ रहा है ए प्लस बी, यहां आ रहा है वन, तो ए प्लस बी की वैल्यू क्या हो गई वन, ये तीसरा इक्वेशन है। यहां एक्स साथ क्या है टू बी प्लस सी, यहां एक्स साथ क्या है वन, ये भी वन हो गया, चौथा इक्वेशन। यहां कांस्टेंट क्या है ए प्लस सी, यहां पर क्या है, यहां भी वन है, ये भी वन हो गया। अब इन तीनों इक्वेशंस को सॉल्व कर लो, एबीसी का मान निकाल लो और निकाल के यहां पर रख दो, ठीक है। हाँ, इसमें एक सस्ता तरीका यह है कि एक बार x प्लस टू को जीरो कर दो तो ए की वैल्यू निकल आएगी, और बाद में ए की वैल्यू यहां रख दो बी निकल आएगा, ए की वैल्यू यहां रख दो सी निकल आएगा। तो ये आप तरीका एडॉप्ट कर सकते हैं। हम सॉल्व नहीं कर रहे हैं, इंटर में है, आप जानते हैं कैसे सॉल्व किया जाएगा। तो ये तीन तरीके हैं, वो रिपीटेड नॉन रिपीटेड भी हो सकता है, वो बताने की जरूरत नहीं है। अब बार बार हम कह रहे हैं कि डिनोमिनेटर हैज सॉरी न्यूमरेटर की डिग्री छोटी होनी चाहिए। अब आप कहेंगे साहब अगर डिनोमिनेटर की डिग्री छोटी हो गई तो ऊपर बड़ी हो गई तो क्या हो गया? देखिए अगर एक एग्जांपल ले लें, अगर ऊपर है एक्स स्क्वायर प्लस वन upon x square minus five x plus six. अब ऊपर की डिग्री कितनी है? टू, नीचे की डिग्री कितनी है? टू, बराबर हो गई। कंडीशन क्या है? ऊपर की डिग्री छोटी ही होनी चाहिए, बड़ी नहीं, बराबर भी नहीं होने की होगी। तब क्या करेंगे? अब इसको डिवाइड करो, तो एक्स स्क्वायर प्लस वन को डिवाइड करेंगे आप। अब ये ना कहना इसको उल्टा कहने डिवाइड कर रहे हैं, डिवाइड करने का तरीका आप जानते हैं, एक बार जाएगा ये तो ये आएगा x square minus five x plus six minus tick tick, ये कट गया, ये आएगा five x plus six, five x minus six. तो आप जानते हैं अगर सेवन को टू से डिवाइड करते हैं, टू थ्री जा six, one three whole number one by two या three plus one by two, यानी ये हो जाएगा one plus five x minus six upon x square minus five x plus six, ये अलग अलग हो जाएगा। अब इसकी डिग्री छोटी हो गई, इसको पार्शियली अलग अलग करिए आप, मतलब अब हम इसको अलग नोट कर लेंगे। अब क्या करेंगे, हम फाइव एक्स माइनस सिक्स इसको फैक्टर कर देंगे, x minus two x minus three. अब देखो ये कैसे हो गए, इसको जब सॉल्व करेंगे तो a upon x minus two plus b upon x minus three, और ये सॉल्व करना आपको आता है, रखने के बाद यहां वैल्यू उठा कर रख दो, तो आपका आंसर क्या आएगा, one plus a upon x minus two plus b upon x minus three. ये भी हम निकाल चुके हैं। तो ये तरीका ये होता है कि अगर ऊपर की डिग्री बड़ी है या बराबर है तब क्या करेंगे। ठीक, एक और तरीका, ये लास्ट तरीका है, ये दो तीन तरीके हैं जिनका हम इंटीग्रल में इस्तेमाल करेंगे, इसलिए हम इसको बता रहे हैं। जैसे मान लिया एक एग्जाम्पल है, x square plus one upon x square plus three into x square plus four. वैसे तो ये क्वाड्रेटिक है, तो ये a x plus b upon इतना plus c x plus d upon इतना, लेकिन हम यहां पर देखें तो एक्स स्क्वायर को कुछ मान सकते हैं, वाई मान सकते हैं। ये सब जब सब जगह हम चेंज करेंगे तब मानेंगे। तो ये बन जाएगा y प्लस वन और ये बन जाएगा y plus three into y plus four. अब आपके लीनियर और रिपीटेड, नॉन रिपीटेड हो गए, तो a upon y plus three अलग हो गया और b upon y plus four अलग हो गया। तो ये जब एलसीएम लेंगे y plus one is equal to a के साथ आएगा y प्लस फोर और b के साथ आएगा y प्लस थ्री। जैसा कि पीछे हम पढ़ते आए हैं कि एक बार एक फैक्टर को जीरो करिए, क्योंकि एक लीनियर हो गए ना, तो एक बार पुट कर दीजिए, putting y plus three is equal to zero, y is equal to minus three in equation two. तो y प्लस थ्री जीरो करोगे तो b वाला स्टेप जीरो हो जाएगा। अब y को रखो माइनस थ्री, तो ये हो जाएगा minus three plus one is equal to a के साथ आएगा माइनस थ्री प्लस फोर, तो आएगा minus two is equal to a, तो a की वैल्यू आ गई माइनस टू, तो a निकल आया। A कितना निकला, minus two. एक बार b की वैल्यू निकालिए, तो अभी आपने y प्लस थ्री को जीरो किया, अब y प्लस वन को जीरो कर दीजिए, सॉरी y प्लस फोर को जीरो कर दीजिए। Putting y plus four is equal to zero, y is equal to minus four in equation two. तो यहाँ रखेंगे आएगा minus four plus one is equal to a, ये तो जीरो हो जाएगा पूरा, और प्लस बी के साथ आएगा माइनस फोर प्लस थ्री, तो ये माइनस वन आएगा, तो minus three is equal to minus b, b की वैल्यू थ्री आ गई, ए बी निकल आया। अब ए बी को उठाओ और इक्वेशन नंबर वन में रख दो, putting a and b in equation one. तो ये जो आपकी वैल्यू आई है ना, y plus one upon y plus three y plus four, ये क्या होगा, ए, ए बोले तो माइनस टू, तो minus two upon y plus three, b कितना है plus three upon y plus four. अब चूंकि हमारा ए बी निकल आया, अब y के लिए उठा के रख दीजिए, तो ये, ये चीज आ जाएगी आपकी, यानी x square plus one upon x square plus three into x square plus four is equal to minus two upon x square plus three plus three upon x square plus four. तो इस प्रकार से हम कुछ Partial Fraction के कॉन्सेप्ट हैं, इन्हें हम लगाएंगे। इनका इस्तेमाल चूंकि इंटीग्रल में करना है, ठीक है, इसलिए ध्यान से इसको पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट एक्सरसाइज जो इंटीग्रल की है वहाँ इसके इस्तेमाल होगा। Okay, thank you.